तो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम Batch Counter Meter के बारे में सीखने वाले हैं। सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि Batch Counter Meter का उपयोग कहाँ पे किया जाता है, उसके बाद इसका वर्किंग वायरिंग और प्रोग्रामिंग में आपको सिखा दूंगा। देखिए, बैच काउंटर का उपयोग हम किसी भी ऑब्जेक्ट को काउंट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास में पेपर है। अब ये जो हमारे पास में पेपर है, इन सभी पेपर का हमें सेट बनाना है, यानी कि हमें बारह-बारह करके सेट बनाना है अलग-अलग। तो इसके लिए हम एक सेंसर का उपयोग कर लेते हैं। ये जो हमारा सेंसर होता है वो क्या करेगा, पेपर को डिटेक्ट करेगा, यानी कि सेंस करेगा, और सेंस करने के बाद एक आउटपुट कमांड जनरेट करता है, और जो भी आउटपुट कमांड होगा उसको ले जाके हमारा जो Batch Counter Meter है इसको दे दिया जाता है। ये जो हमारा Batch Counter Meter होगा वो क्या करेगा, उसको काउंट करेगा। अब यदि आप यहाँ पे चाहते हो कि 12 का सेट बनने के बाद में आपका जो मशीन है वो रुक जाए, तो ये जो हमारे पास में प्रोग्रामेबल बैच काउंटर है इसमें हम यहाँ पे एक वैल्यू सेट कर देंगे। जैसे कि हमें यहाँ पे 12 काउंट करना है, यानी कि 12 पेपर आने के बाद में हमारे मोटर को रोकना है, तो हम क्या करते हैं, ये जो हमारा मीटर है इस मीटर को हम यहाँ पे सेट कर देंगे, यानी कि अभी यहाँ पे 9 सेट है, इसको मैं इंक्रीज करके 12 सेट कर दूंगा। यहाँ पे यदि मैं 12 सेट कर देता हूँ तो जो हमारा मोटर होगा, यानी कि जो हमारा मशीन होगा, 12 का एक सेट बनने के बाद हमारा मोटर कुछ समय के लिए रुक जाएगा। तो यहाँ पे आपको केवल ये समझना है कि ये जो हमारा बैच काउंटर होता है इसका उपयोग हम किसी भी ऑब्जेक्ट को काउंट करने के लिए और उसका एक सेट बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पे जो हमारे पास में Batch Counter Meter है इसका फंक्शन समझने से पहले आप इसका बेसिक चीजें थोड़ा सा समझ लीजिए। देखिए, यहाँ पे जो हमारे पास में मीटर है, इस मीटर को बनाया गया है Nutronics कंपनी के द्वारा। अब ये जो हमारा मीटर है इसका मॉडल नंबर है PMC-3021। अब जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो इस मीटर में दो डिस्प्ले दिया गया है। ये जो ऊपर में है यानी कि रेड कलर का डिस्प्ले है, इसको बोलते हैं प्रीसेट वैल्यू। PB का मतलब होता है प्रीसेट वैल्यू, यानी कि जितना भी आपका काउंटिंग होगा वो यहाँ पे डिस्प्ले होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो ग्रीन कलर का डिस्प्ले है इसको हम कहते हैं सेट वैल्यू। SV का मतलब होता है सेट वैल्यू। अब यहाँ पे जो भी हम सेटिंग करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हो अभी के कंडीशन में यहाँ पे सेट है 1.2। यहाँ पे यदि 1.2 काउंट होता है तो हमारा जो रिले ये आउटपुट कमांड जनरेट करेगा। अब जैसे कि मैं आपको बोल रहा हूँ कि यहाँ पे हमें प्रोग्रामिंग करना पड़ेगा, तो प्रोग्रामिंग करने के लिए आपको यहाँ पे 3 बटन मिल जाएगा। पहला बटन है अप के लिए, सेकंड डाउन के लिए, यानी कि यहाँ पे जो वैल्यू होगा उसको चेंज करने के लिए आपको अप एंड डाउन बटन का इस्तेमाल करना पड़ता है।
उसके बाद यहाँ पे आपको एक मोड बटन मिल जाएगा। मोड बटन के द्वारा आप प्रोग्रामिंग में जा सकते हो और जो भी आप प्रोग्रामिंग करोगे उसको सेव करने के लिए इसी बटन का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पे आपको तीन चीज़ें लिखा हुआ मिल जाएगा, रिले वन, रिले टू और रेड। यहाँ पे ज़्यादा चीज़ समझने की जरूरत नहीं है, आप केवल ये समझ लीजिए कि यहाँ पे जो रिले है यदि वो ऑपरेट होता है तो एक इंडिकेशन लैंप यहाँ पे ग्लो हो जाएगा, ठीक है। अब इस रिले को जब आप पीछे साइड देखोगे, यानी कि इस रिले के बैक साइड में यदि आप देखते हो तो आपको टोटल यहाँ पे 12 टर्मिनल मिल जाएगा। इन 12 टर्मिनल पे हम हमारे कनेक्शन को करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो हमारा counter meter है, इस मीटर में यहाँ पे फेज सप्लाई और यहाँ पे न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट किया गया है। यानी कि ये जो हमारा मीटर है, इसका जो डिस्प्ले है, इसको चालू करना हो तो हमें क्या करना होगा, इस मीटर के एल वाले टर्मिनल पे फेज सप्लाई कनेक्ट करना है और जहाँ पे एन लिखा हुआ है वहाँ पे हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई कनेक्ट करना होगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो ये तीनों टर्मिनल है, इन तीनों टर्मिनल पे आप सेंसर को कनेक्ट कर सकते हो, आप चाहे तो यहाँ पे पुश बटन को कनेक्ट कर सकते हो या फिर लिमिट स्विच को भी कनेक्ट कर सकते हो। यानी कि इन तीनों टर्मिनल पे आपको ऐसे डिवाइस को कनेक्ट करना होगा जिसके द्वारा आप इस मीटर को काउंटिंग का फीडबैक देना चाहते हो। आप चाहे तो लिमिट स्विच के द्वारा इसको काउंटिंग करवा सकते हो या फिर आप इस पुश बटन का इस्तेमाल करके मैनुअली इसको प्रेस करके इसको काउंटिंग करवा सकते हो या फिर आप सेंसर इस्तेमाल करके इसको काउंटिंग करवा सकते हो। तो यहाँ पे हम सेंसर का इस्तेमाल करेंगे इसको काउंट कराने के लिए। यहाँ पे जो हमारे पास सेंसर है ये है proximity sensor, यानी कि इस सेंसर के द्वारा हम केवल मेटल ऑब्जेक्ट को सेंस करवा सकते हैं, ठीक है। अब ये जो हमारा सेंसर है, इस सेंसर को जब आप देखोगे तो यहाँ पे आपको टोटल तीन वायर मिल जाएगा। एक आपका ब्राउन होगा, सेकेंड ब्लू होगा और थर्ड वायर आपका ब्लैक होगा। अब ये जो हमारा ब्राउन वायर है, इसमें हमें पॉजिटिव पावर सप्लाई देना पड़ता है, ब्लू वायर में हमें नेगेटिव पावर सप्लाई कनेक्ट करना पड़ता है और ये जो हमारा ब्लैक वायर है इससे हमें आउटपुट कमांड मिलता है। अब इन तीनों वायर को हम इस रिले के साथ में कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे जो एस यू पी लिखा हुआ है, इस टर्मिनल पे आपको ब्राउन वायर को कनेक्ट करना होता है। तो यहाँ पे मैं ब्राउन वायर को लाके एस यू पी वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दूंगा। अब इसके बाद में यहाँ पे जो ब्लू वायर है, इस ब्लू वायर को आपको इस ग्राउंड वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करना होता है। तो इसको मैं यहाँ पे कनेक्ट कर दूंगा। ग्राउंड का मतलब नेगेटिव होता है, ठीक है। अब ये जो ब्लैक वायर है इसको ले जाके सिग्नल यानी कि एस आई जी वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ पे मैं इसको भी कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे जो हमारा सेंसर था इसका भी कनेक्शन कंप्लीट हो गया। चलिए एक बार हम इसको ऑपरेट करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा मीटर है, इस मीटर का मैं पावर सप्लाई को ऑन कर देता हूँ। अभी के कंडीशन में इस मीटर में देखोगे यहाँ पे सेट वैल्यू 12 रखा गया है।
अब यहाँ पे जो हमारा काउंटिंग है अभी के कंडीशन में जीरो है। अब मैं क्या करता हूँ कि ये जो हमारा टेस्टर है इसको मैं इस सेंसर के सामने लेके जाऊंगा। जैसे मैं इस टेस्टर को सेंसर के सामने लेके जाऊंगा, यहाँ पे हमारा काउंटिंग बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, यहाँ पे मैं काउंटिंग को इंक्रीज कराता हूँ। अब यहाँ पर हमने सेट वैल्यू को 12 रखे हैं, देखते हैं कि यहाँ पे 12 पहुँचने के बाद क्या होता है। यहाँ पे हो गया हमारा 7, 8, 9, 10, 11, 12। जैसे ही यहाँ पे 12 हुआ, यानी कि जितना हमने प्रोग्राम सेट करके रखे हैं उतना प्रोग्राम कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे जो हमारा रिले है वो ऑन हो जाएगा। यहाँ पे रिले ऑन का मतलब क्या है समझ लीजिए। देखिए इस मीटर के पीछे में जब आप देखोगे तो आपको मिलेगा एनओ कॉमन और एनसी टर्मिनल। इन टर्मिनल का जो कांटेक्ट होता है वो चेंज हो जाएगा। जैसे कि आपने देखे होंगे जो हमारा ग्लास रिले होता है या फिर कॉन्टेक्टर होता है, उसको जब हम चालू करते हैं तो उसका जो कॉन्टेक्ट है वो चेंज हो जाता है। उसी प्रकार से यहाँ पे जो हमारा रिले है इसके भी कॉन्टैक्ट चेंज हो जाते हैं। अब ये जो हमारा रिले ये कैसे वर्क करता है इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैं यहाँ पे एक लैंप का इस्तेमाल करूँगा। आप यहाँ पे ये समझ लीजिए कि ये जो हमारा लैंप है एक मोटर है जिसको हमें चालू और बंद करना है। अब यहाँ पे जो हमारा मोटर है या फिर जो हमारा एलईडी लैंप है, इस लैंप को यदि हमें ऑन करना हो तो हमें इसको फेज सप्लाई और न्यूट्रल पावर सप्लाई कनेक्ट करना पड़ता है। यहाँ पे जो हमारा लैंप है, इस लैंप को सबसे पहले तो आपको ले जाना है और ले जाके ये जो हमारा एनसी है या फिर एनओ टर्मिनल है उसके साथ कनेक्ट करना होगा। यानी कि आपके लॉजिक पे डिपेंड करेगा कि आपको एनसी यूज करना है या फिर एनओ। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जो मेरा लैंप का वायर है यानी कि फेज सप्लाई, उसको लाके एनसी कॉन्टैक्ट के साथ डायरेक्ट कनेक्ट कर दूंगा। अब इस लैंप का जो न्यूट्रल पावर सप्लाई होगा उसको हमें ले जाके जो हमारा पावर सप्लाई है उसके न्यूट्रल सप्लाई के साथ कनेक्ट करना है, यानी कि डायरेक्टली न्यूट्रल पावर सप्लाई आपको कनेक्ट कर देना है। अब ये जो हमारा मीटर है इसमें जो कॉमन टर्मिनल होता है उसमें आपको फेज सप्लाई देना होगा। तो यहाँ पे हमारे पास में एक वायर है, इस वायर को मैं क्या करता हूँ इस कॉमन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दूंगा। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा है इसको ले जाके मेरा जो पावर सप्लाई है उसके फेज सप्लाई के साथ कनेक्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे मैं पावर सप्लाई को ऑन कर देता हूँ। जैसे मैंने पावर सप्लाई को ऑन किया, आप देख सकते हो जो हमारा लैंप है वो ग्लो कर दिया। जैसे कि मैंने आपको बताया था, जब हमारा यहाँ पे काउंटिंग कम होगा तो उस कंडीशन में हमारा लैंप ग्लो होगा, यदि हम एनसी कॉन्टेक्ट का इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पे मैं सेंसर के सामने कोई मेटल ऑब्जेक्ट ले जाता हूँ और काउंटिंग को बढ़ाता हूँ, यानी कि हमारा जो सेटिंग है उससे ज़्यादा काउंटिंग कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो काउंटिंग बढ़ता चला जा रहा है। जैसे ही 12 हुआ हमारा रिले ऑपरेट हो गया और जो हमारा लैंप है वो ऑटोमेटिकली ऑफ हो गया। ठीक है, तो कुछ इस प्रकार से हम प्रोग्रामिंग करके जो भी हमारा मशीन होगा उसको हम चालू और बंद कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जो हमारा मशीन था इसको हमने ऑफ तो कर दिए, लेकिन अब यहाँ पे रीसेट कैसे करें? तो इसमें रीसेट करने के लिए आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा, ऑटोमेटिकली रीसेट करने के लिए या फिर मैनुअली रीसेट करने के लिए। तो सबसे पहले आप मैनुअली रीसेट समझ लीजिए। देखिए यदि आपको इसको मैनुअली रीसेट करना है तो आपको क्या करना होगा, इस मीटर के पीछे में इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। इस मीटर के पीछे में जब आप देखोगे यहाँ पे, यहाँ पे आपको मिलेगा ये दो टर्मिनल, यहाँ पे लिखा हुआ है रीसेट, ठीक है। तो इन दोनों टर्मिनल पे आपको किसी चीज़ को कनेक्ट करना होगा जिसके द्वारा आपको रीसेट करना है। तो यहाँ पे मैनुअली रीसेट करने के लिए आप पुश बटन का इस्तेमाल कर सकते हो या फिर कोई सेंसर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे मैं पुश बटन का इस्तेमाल करके रीसेट करूँगा। इस पुश बटन के साथ में मैंने दो वायर को कनेक्ट कर दिया हूँ। इन दोनों वायर को मैं ले जाके इन दोनों टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा रीसेट पुश बटन था इसको हमने कनेक्ट कर दिए। चलिए यहाँ पे मैं पावर सप्लाई को ऑन कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने पावर सप्लाई को ऑन कर दिया, हमारा रिले अभी ऑपरेट नहीं है। यहाँ पे हमारा लैंप ग्लो कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे मैं रिले को एक बार ऑपरेट कर देता हूँ तो यहाँ पे हमारा रिले ऑपरेट हो गया। अब यदि आपको यहाँ पे रीसेट करना है तो रीसेट करने के लिए इस पुश बटन को एक बार प्रेस करना पड़ेगा। जैसे ही आप प्रेस करोगे आपका रिले रीसेट हो जाएगा। अब यहाँ पे यदि आप इसको ऑटोमेटिकली रीसेट करना चाहते हो, यानी कि यहाँ पे हमें पुश बटन को प्रेस नहीं करना, वो कुछ समय के बाद ऑटोमेटिकली रीसेट हो जाए, तो उसके लिए आपको यहाँ पे प्रोग्रामिंग सेट करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, इस मीटर का हम प्रोग्रामिंग किस प्रकार से करते हैं उसको भी सीख लेते हैं। अब यहाँ पे जो हमारा काउंटर है इसमें हम किस प्रकार से प्रोग्रामिंग करेंगे उसको भी सीख लेते हैं। तो देखिए, यदि आपको इस काउंटर में प्रोग्रामिंग करना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, ये जो मोड वाला बटन है इसको एक बार प्रेस करिए। इसको जैसे ही आप प्रेस करोगे तो यहाँ पे सेट वन लिखा हुआ आ जाएगा और यहाँ पे कुछ वैल्यू लिखा हुआ मिलेगा आपको। यहाँ पे जो वैल्यू लिखा हुआ है इसका मतलब ये है कि ये जो हमारा सेंसर है वो कितने बार सेंस करने के बाद हमारा जो रिले है उसको ऑपरेट करेगा। यहाँ पे अभी 12 सेट है। यदि यहाँ पे वैल्यू को चेंज करना हो तो हम अप एंड डाउन वाले बटन का इस्तेमाल करके वैल्यू को चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने 15 कर दिया हूँ। अब यदि हमें इसको सेव करना हो तो इस मोड वाले बटन को प्रेस करके हम इसको सेव कर सकते हैं। अभी यहाँ पे जो हमारा सेंसर है इसके सामने 15 बार ऑब्जेक्ट आने के बाद जो हमारा काउंटर है ये आउटपुट कमांड जनरेट कर देगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आउटपुट कमांड जनरेट हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पे जो बाकी प्रोग्रामिंग है उसको भी हम समझ लेते हैं। देखिए आपको क्या करना है, इस मोड वाले बटन को प्रेस करना है। यहाँ पे सेट वन लिखा हुआ आ गया। इसके बाद आपको दोबारा से प्रेस करना है। इसको जब आप प्रेस करोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा L O C. L O C का मतलब है लॉक, यानी कि यहाँ पे आपको पासवर्ड एंटर करना है। यहाँ पे इसका पासवर्ड है 127, तो मैं यहाँ पे 127 इंटर कर दूंगा।
पासवर्ड को एंटर करने के बाद आप मोड वाले बटन को प्रेस कर दीजिए। जैसे ही आप यहाँ पे प्रेस करोगे आपके सामने लिखा हुआ आ जाएगा डी टी डैश डी। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो डॉट है, ये पॉइंट, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ये वाला जो पॉइंट है इसके पोजीशन को चेंज करने के लिए आप इसमें प्रोग्रामिंग कर सकते हो। आप जहाँ पे पॉइंट को लगाना चाहो वहाँ पे इस पॉइंट को लगा सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको दोबारा से इस मोड वाले बटन को प्रेस करना है। इसको जब आप प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा सी एन डैश डी। ये सी एन डैश डी क्या होता है एक बार समझ लीजिए। देखिए सी एन डैश डी का मतलब ये है कि ये जो हमारा रिले है, इस रिले के ऑपरेट होने के बाद भी यदि हम यहाँ पे काउंट कराना चाहते हैं, जैसे कि एग्जांपल के लिए देख लीजिए, अभी यहाँ पे 15 सेट है, मैं इसको बढ़ा देता हूँ, यहाँ पे हो गया हमारा 1.5, यहाँ पे हमारा रिले ऑपरेट हो गया। अब यदि यहाँ पे जो हमारा सेंसर है इसके सामने कोई ऑब्जेक्ट आता है और हमें उसको काउंट करवाना हो तो यहाँ पे हमें उसमें सेट करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ पे जो सी एन डैश डी है इसके द्वारा हम इसको काउंटिंग करवा सकते हैं। यदि आप यहाँ पे रिले के ऑपरेट होने के बाद काउंटिंग करवाना चाहते हो तो उस कंडीशन में आपको यहाँ पे C N dash E select करना पड़ेगा। ई सेलेक्ट करने के लिए अप वाले बटन को प्रेस कर दीजिए। यहाँ पे ई आ गया, ई का मतलब इनेबल और डी का मतलब डिसेबल। यहाँ पे यदि आप ई को सेव करके रखोगे तो आपका सेंसर तब भी काउंट करेगा, और यदि आप यहाँ पे डी सेलेक्ट करोगे तो आपका सेंसर यहाँ पे काउंट करना बंद कर देगा जब आपका रिले ऑपरेट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसको इनेबल ही रहने देते हैं और इसको सेव करने के लिए आप इस मोड वाले बटन को प्रेस कर दीजिए। वहाँ पे जो हमारा डाटा था वो सेव हो गया, ठीक है। अब इसके बाद में यहाँ पे जो आप लिखा हुआ देख रहे हैं इसका मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, यानी कि यहाँ पे जो हमारा सेंसर है इसके सामने जो ऑब्जेक्ट आता है, एक बार ऑब्जेक्ट आने पे आप कितने बार काउंट करवाना चाहते हो उसके बारे में यहाँ पे हम सेटिंग करते हैं, समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे अभी 1 है, इसको मैं चेंज कर देता हूँ 5 में, तो यहाँ पे मैं इसको 5 कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने 5 कर दिया। अब इसको मैं यहाँ पे सेव कर दूंगा। सेव करने के लिए मोड वाले बटन को प्रेस कर देता हूँ और प्रेस करके यहाँ पे मैं एग्जिट हो जाता हूँ। तो यहाँ पे अभी हमारा काउंटिंग 6 है। अब जैसे मैं इस टेस्टर को इस सेंसर के सामने लेके जाऊंगा, यहाँ पे जो हमारा काउंटिंग है प्लस फाइव हो जाएगा। देखिए यहाँ पे हमारा काउंटिंग प्लस फाइव में चला गया। फिर से लेके जाऊंगा तो प्लस फाइव होगा, यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो हमारा काउंटिंग है वो प्लस के एडिशन में होगा, यानी कि एक बार सेंस कराने पे आपका जो रिले है वो 5 बार काउंट करेगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक बार सेंस किया, यहाँ पे काउंटिंग 5 बढ़ गया। एक बार और सेंस कराऊंगा तो यहाँ पे 10 हो गया, एक बार और करूंगा तो यहाँ पे 15 हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमने मल्टीप्लिकेशन सेट किए थे उसको 5 किए हैं, इसीलिए यहाँ पे जो हमारा काउंटिंग है वो 5 टाइम ऐड होते हुए काउंट हो रहा है। इसको मैं यहाँ पे दोबारा से 1 कर देता हूँ, ठीक है। अब इसके बाद जब आप मोड बटन को प्रेस करोगे तो यहाँ पे आपको डिवीजन करना मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे हम एक बार सेंस करवा रहे थे तो हमारा काउंटिंग 5 टाइम हो रहा था, उसी प्रकार से यहाँ पे आप डिवीजन में वैल्यू को सेट करोगे, जितना भी वैल्यू आप सेट करोगे उतने बार सेंस कराने के बाद एक बार काउंट बढ़ेगा। कैसे बढ़ेगा समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे मैं 5 कर देता हूँ, यहाँ पे 1 है, मैं कर देता हूँ 5।
यहाँ पे मैंने इसको 5 कर दिया। अब मैं इसको सेव कर दूंगा, मोड वाले बटन को प्रेस करके सेव कर दिया। अब यहाँ पे जो हमारा काउंटिंग है उसको 2 करने के लिए आपको यहाँ पे 5 बार सेंस कराना पड़ेगा। 1 हो गया, 2 3 4 5। जैसे ही 5 बार सेंस करेगा एक काउंट बढ़ेगा, यानी कि डिवाइड में क्या होगा, जितना भी आप वैल्यू सेट करोगे उतने बार सेंसर के सामने ऑब्जेक्ट आने के बाद हमारा एक काउंटिंग बढ़ेगा। ठीक है, डिवाइड में हमने 5 सेट किए थे, इसीलिए हमें यहाँ पे 5 टाइम सेंस करवाना पड़ा था एक काउंट को बढ़ाने के लिए। यहाँ पे मैं इसको दोबारा से 1 कर देता हूँ। ठीक है, अब इसको सेव करने के लिए मोड वाले बटन को प्रेस कर दीजिए, आपका डाटा सेव हो गया। अब यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल रहा है आर ई। आर ई का मतलब है रीसेट। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये जो हमारा काउंटर है जब इसका काउंटिंग कंप्लीट हो जाता है तो इसका जो रिले उसको ऑपरेट कर देता है, और उसको रीसेट करने के लिए हमने पुश बटन का इस्तेमाल कर रहे थे। लेकिन यदि आप यहाँ पे जो रीसेट है इसमें वैल्यू को सेट कर दोगे, यानी कि यहाँ पे हम 5 सेट कर देते हैं, यहाँ पे यदि मैं 5 सेट कर दूंगा इसका मतलब है 5 सेकेंड, यानी कि यहाँ पे जो हमारा रिले है वो ऑटोमेटिकली 5 सेकेंड के बाद रीसेट हो जाएगा। कैसे होगा चलिए समझ लेते हैं। अभी यहाँ पे हमारा रिले ऑपरेट नहीं है, इसको मैं ऑपरेट करवा देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा रिले ऑपरेट हो गया। आप देखोगे 5 सेकेंड के बाद ऑटोमेटिकली रीसेट हो जाएगा। एक बार और देख लीजिए, अब देखिए रिले ऑपरेट हो गया और 5 सेकंड के बाद ऑटोमेटिकली रीसेट हो जाएगा। यहाँ पे मैं पुश बटन को प्रेस नहीं कर रहा हूँ, हमारा जो रिले है वो ऑटोमेटिकली इसको रीसेट कर दे रहा है। दोस्तों यदि आप इस प्रोडक्ट को बाई करना चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, उस लिंक के जरिए इस प्रोडक्ट को आप बाई कर सकते हो। दोस्तों जिस प्रकार से हम काउंटर का उपयोग करके किसी भी मशीन को चालू और बंद करते हैं हमारे काउंटिंग के अनुसार, उसी प्रकार से जो हमारा टेम्परेचर कंट्रोलर होता है उसके द्वारा हम किसी भी टेम्परेचर को कंट्रोल करते हैं। कैसे कंट्रोल करते हैं यदि आप सीखना चाहते हो तो राइट वाले वीडियो पे क्लिक करके उस वीडियो को देख लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।